नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बेसन वाली चटपटी मिर्ची। अब ये मिर्ची आप खा सकते हैं पराठों के साथ, रोटी के साथ, या फिर कभी दाल चावल बन गए हैं, कोई सब्जी समझ में नहीं आ रहे तो आप ये बना सकते हैं। ये साइड डिश के तौर पर आप बनाइए, इतनी टेस्टी लगती है ना। तो देख सकते हो उसके लिए एकदम ताज़ी ताज़ी ढेर सारी आपको हरी मिर्ची ले लेनी है। इसे मैंने पहले से ही पानी से वॉश करके कपड़े से पोंछ लिया और देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। अब इसका डंठल निकाल कर हम इसे बीच से कट कर लेंगे। अगर ज़्यादा बड़ी है मिर्ची तो बीच से कट करने के बाद भी उसके टुकड़े कर लीजिए और छोटी है तो बस बीच से ही काट लेना है। अब हम गैस को ऑन करेंगे और एक कढ़ाई रख देंगे। इसके अंदर हम डालेंगे सिर्फ आधी चम्मच जितना तेल। जैसे ही गर्म हो जाए तो एक चौथाई चम्मच राई, एक चौथाई चम्मच जितने मेथी दाना, इसी के साथ एक चम्मच इसके अंदर हम डालेंगे सौंफ यानी कि फेनल सीड, और इसे हम एक से आधी सेकेंड के लिए भून लेंगे बिल्कुल धीमी आंच पर। बिल्कुल लो फ्लेम पर भूनिएगा, नहीं तो ये सब जल सकता है। और इसे भूनने के बाद अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे ढेर सारी ये कटी हुई हरी मिर्ची। और अब आप गैस की फ्लेम को हाई कर लीजिए, यानी कि गैस की आंच को बढ़ा लीजिए। अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे ढककर, अब इसे ढककर आपको धीमी आंच पर तीन से चार मिनट तक पकाना है। बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाना है। देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो गए और मिर्ची अच्छे से पक गई है, साथ ही साथ ये हल्की सी क्रिस्पी भी हो गई है। तो बस हमें ऐसे ही चाहिए थी। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर। फिर भी मसालों नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। मसालों को हरी मिर्ची के अंदर आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच भरकर बेसन। तो देख सकते हैं बेसन मैंने डाल दिया और फिर से हमें मिर्ची के अंदर और सारे मसालों के अंदर अच्छे से बेसन को मिक्स करना और ये बनाना बहुत ही आसान है। बेसन वाली चटपटी मिर्ची ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसे हम फिर से ढककर बिल्कुल धीमी आंच पर दो मिनट तक पकाएंगे ताकि बेसन भी हमें खाने में कच्चा ना लगे, उसे पकाएं आप। तो देख सकते हैं दो मिनट हो गए तो ढक्कन को हटा लीजिए और देख सकते हैं बेसन अच्छे से पक गया। तो अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच जितनी चीनी और आधा नींबू का रस। चीनी डालने से ये मीठे नहीं होंगे, सारी चीज़ें बैलेंस में आ जाएगी और एकदम चटपटे लगेंगे। तो चीनी ज़रूर ऐड कीजिएगा और नींबू का रस अच्छे से मिला लीजिए और बनकर तैयार है ये चटपटी मिर्ची। अब आप चाहे तो इसे पराठों के साथ खाएं या कोई भी रोटी के साथ, या फिर आप इसे दाल चावल के साथ भी ले सकते हैं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताइए कैसी लगी है। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.